बच्चो ये कल्पनात्मक रचना है इसमें आपको अपनी इमेजिनेशन पावर का यूज करना होता है और उसे फिर पेपर पर लिखना होता है इसमें 100 से 120 शब्दों तक लिखने के लिए आता है पर ये क्लास 4 और 5 के लिए है जैसे जैसे आप बड़ी क्लास में जाएंगे वैसे वैसे आपको इसी टॉपिक को थोड़ा डिटेल में लिखना होगा तो चलिए लिखते हैं आज का टॉपिक है यदी मैं डॉक्टर होती और कोरोना जैसी बिमारी की वैक्सिन ढून लेती यदी मैं एक डॉक्टर होती तो मेरे लिए ये बहुत गर्व की बात होती और अगर कुरोना जैसी बिमारी की वैक्सिन ढून लेती तो ये पूरे भारत के लिए गर्व की बात होती सबसे पहले तो मैं बहुत खुश होती कि इतनी बड़ी खोज मैंने की है मुझे लाखो लोग जो मृत्यू की गोद में जा चुके हैं उनकी जान बचाने का सौभाग्य मिलता है ये एक महामारी है जो पूरे विश्व को अपना शिकार बना रहा है ऐसे में एक वैक्सिन ही सहारा है जो इस महामारी से पूरी दुनिया को बचा सके मैं इस वैक्सिन की खोज होते ही पूरी दुनिया में इसका विज्ञापन करवाती और सब को जागरू करती कि जल्द से जल्द इसे लगवाएं और अपने आपको कोरोना जैसी महामारी से बचाएं सरकार से निवेदन करती कि वह इसे कम से कम कीमत में अथ्वा निशुल्क उपलब्ध कराएं जिससे प्रतेक व्यक्ति इसका लाव उठा सके काश सच में मैं भारत का सर गर्व से उचा कर पाती बच्चो अगर आपको और भी कुछ लिखना हो तो आप बस इमेजिन करिए कि आप अगर डॉक्टर होती और कोरोना जैसी बीमारी की वैक्सिन आप ढून लेते तो आप क्या क्या करते बस उसे ही लिखना है फिर मिलेंगे बबाई टेक केर हैवा नाइस टेश टेश